नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल द क्रिप्टो बीच पर। उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को मैंने काफ़ी टाइम पहले सोशल फाई एयर ड्रॉप में माइनिंग के लिए परम टोकन दिया था, तो उसके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है जिन लोगों ने भी परम माइनिंग में पार्टिसिपेट किया था। परम आज लिस्ट होने वाला है S T X, Bitget, Bybit जैसे top exchanges, gate dot I O पर आज उसकी लिस्टिंग है। और जिन्होंने सोशल प्लेटफॉर्म के थ्रू माइनिंग किया था उनको एक से दो दिन में उनका क्लेम अवेलेबल हो जाएगा ऑफिशियली, तो वो अपनी वेबसाइट पर जाके वहां से अपने टोकन को क्लेम कर पाएंगे। पहले आज उसकी एक लिस्टिंग का वेट है, लिस्टिंग के बाद इजीली वहां पे लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, वहां से आप जाके उसको क्लेम कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं मार्केट का सिनेरियो क्या है प्रीवियस 24 आवर्स का। वैसे तो काफ़ी सारे टोकन्स में अप्स एंड डाउन बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। तो सबसे पहले तो बिटकॉइन में देख लेते हैं। बिटकॉइन 68 69 के बीच में ट्रेंड हो रहा है कंटिन्यूअसली, और मुझे ऐसा लगता है कि बिटकॉइन अब स्टेबल हो रहा है और यहाँ से शायद वो अपना नया बेस सेट करेगा और आगे की तरफ मूव होगा। और ऑलमोस्ट वही सिनेरियो ethereum के लिए भी है। एक्सपर्ट्स का कहना है कि अगर ethereum ने 3800 3900 के आसपास अपना अगर बेस जो है स्टेबल कर लिया तो ethereum में भी बहुत ज़्यादा आगे की तरफ जाने की एक संभावना है। उसके अलावा बीएनबी जो है वो 600 एबो ही करेंटली ट्रेड कर रहा है, वो भी स्टेबल है, प्राइस में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन देखने के लिए नहीं मिल रहा है as compare to other token. Solana दोस्तों 169 है और ठीक ठाक ग्रोथ है सोलाना में भी, और सोलाना भी स्टेबिलिटी की तरफ ही जा रहा है। XRP almost same scenario है। डॉग कॉइन जो है ये कल थोड़ा सा प्राइस ड्रॉप हुआ था लेकिन फिर इसने रिकवर किया है। और टन कॉइन ने ऑलमोस्ट 2% का ग्रोथ शो कर रहा है। कार्डानो, शिबा इनु और एवेक्स ये जो है टॉप 10 के टोकन जो है ऑलमोस्ट अपने प्राइस पे ही है। सिर्फ उसमें एक सीबा में एक सिग्निफिकेंट ग्रोथ देखने के लिए मिला है कि सीबा ऑल 10 टू 11% का ग्रोथ शो कर रहा है प्रीवियस 24 आवर्स में, यानी कि शिबा इनु में अच्छी खासी तेजी आई है कल के मुकाबले। उसके अलावा हम लोग एक बार देखते हैं कि मार्केट के जो टॉप ट्रेंडिंग और टॉप गेनर्स हैं उसकी लिस्ट को हम लोग एक बार चेक कर लेते हैं। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कल नॉट कॉइन के बारे में भी कल की वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था। और नॉट कॉइन जो है कंटिन्यूअसली ग्रोथ पे है क्योंकि बाइंग प्रेशर बहुत ज़्यादा है नॉट कॉइन में। और उसका एक और रीज़न है नॉट कॉइन के प्राइस को इतनी तेज़ी से ग्रो होने का कि जो एग्जिस्टिंग सेलर थे यानी कि जो एयर ड्रॉप वाले थे उसमें से मोस्ट ऑफ लोग एग्जिट हो चुके हैं। अभी जो फ्रेश ट्रेडर्स हैं, फ्रेश लोग एंटर कर रहे हैं, वो लोग मार्केट को ऊपर की तरफ लेके जा रहे हैं।
तो ये देखिए नंबर वन गेनर्स में dog wife at thirteen percent, not coin thirteen, Tia eleven point seven three, Shiba Inu ten, Floki nine, Chiliz eight, Wondo six, Bonk six, book of meme six और बिटगेट टोकन फोर परसेंट। तो ये बिगेस्ट गेनर्स हैं प्रीवियस ट्वेंटी फोर आवर्स में। और बिगेस्ट लूजर्स में Pendle six point eight nine, Lido DAO, Arweave, Beam, Pyth network, Akash network, A I O Z, Starknet, Sei और जैस्मी कॉइन, ये जो है टॉप टेन लूजर्स हैं प्रीवियस ट्वेंटी फोर आवर्स के मार्केट में। और ट्रेंडिंग में नंबर वन पे नॉट कॉइन, जैसे मैंने आपको बताया था पिछले दो से तीन दिनों से नॉट कॉइन में कंटिन्यूअसली ग्रोथ देखने के लिए मिल रही है और यही रीजन है कि नॉट कॉइन जो है ट्रेंडिंग में नंबर वन पे है। नंबर टू पे Pepe, super Trump, Reactic finance, Pendle, bitcoin, Jasmy, Floki, mega Pepe और डॉग गो द मून। ये रून्स प्रोटोकॉल का टोकन है डॉग गो द मून। तो ये टॉप ट्रेंडिंग है और नॉट कॉइन आप लोग देख पा रहे होंगे अभी भी उसमें जो ग्रोथ है वो ऊपर की तरफ ही शो कर रही है और हो सकता है एक और रैली आने के बाद ये इसमें से एक जीरो निकल जाएगा और ये नए आयाम की तरफ पहुंच जाएगा। तो ये रही दोस्तों इसकी इंफॉर्मेशन। उसके अलावा कुछ रिसेंटली एडेड टोकन है और उसमें पापू टोकन लिस्ट हुआ है कल के दिन में अलग अलग प्लेटफॉर्म पर और ये अच्छे खासे प्राइस में अच्छा खासा इसका मार्केट कैप भी इसने जनरेट किया पापू ने कल। उसके अलावा next cloud, do not form you, Pepe soul, Altrinium और टाइम मशीन, मगा, पीपी, स्पेस हैमस्टर और कैडेसियो, ये जो है टोकन लिस्ट हुए पिछले बीस या चौबीस घंटे में अलग अलग क्रिप्टो प्लेटफॉर्म्स पर, अलग अलग सेंट्रलाइज और डिसेंट्रलाइज एक्सचेंजेस पर। तो ये तो रही मार्केट की न्यूज। कुछ देख लेते हैं हम लोग क्रिप्टो की दुनिया से खबरों के बारे में। तो बाइनेंस से सबसे बड़ी न्यूज है, Binance France restructures ownership amid regulatory shift. देखिए बाइनेंस ने क्या किया है, अपना जो ओनरशिप स्ट्रक्चर है उसको, ओनरशिप का जो उनका जो भी उनका डेट वो है रिस्ट्रक्चर किया है उसने अपनी ओनरशिप को। पहले क्या था उनके स्ट्रक्चर, देखिए Binance France has undergone a major ownership restructuring to comply with the regulatory requirements imposed by the country's financial market authority. यहाँ पे क्या था कि बाइनेंस को फ्रांस की अथॉरिटी की तरफ से ये नोटिस आया था कि आपका जो ओनरशिप है वो चेंगपेंग जाओ के नाम पे है, जो कि ऑलरेडी लीगल ट्रबल में है। तो ये वहाँ की जो लोकल गाइडलाइंस है उसको फॉलो करने के लिए उन्होंने उनके रूल में चेंज किया और यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ओनर ओनरशिप जो थी इसकी यूलोंग येन और लुया को ट्रांसफर कर दिया है। Binance France appointed Yan and he as equal share holder holding a 50% stake. Yan, also known as Alan Yan, previously co-founded BZTech and served as Binance first product director. ये लोग बाइनेंस के फाउंडर टीम के मेंबर हैं, तो इनके नाम पे भी शेयर ट्रांसफर हुआ है और ताकि ये फ्रांस की जो लोकल गाइडलाइंस है उसके साथ में ये लोग फॉलो कर पाएं और वहां पे अपने बिजनेस को स्मूथली रन कर पाएं।
उसके अलावा दोस्तों Binance former FTX executive sentence to 7.5 years for fraud and unlicensed business operations. इसमें देखिए former FTX digital market CFT को सीईओ रेयान सलामे जो थे एफटीएक्स जो एक्सचेंज बैंकरप्ट हो गया उसके एक्स सीईओ थे ये, इन्होंने कुछ फ्रॉड किया था, इनके ऊपर साढ़े सात साल की इनको जेल हुई है और यूएस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। और उसका रीज़न क्या है, क्यों हुई है, क्योंकि इन्होंने कुछ बिजनेस ऑपरेशंस किए थे और कुछ फ्रॉड किया था और विदाउट लाइसेंस के उन्होंने वो सारी एक्टिविटीज़ को किया था, विदाउट लाइसेंस के बिजनेस रन किया था यूएस में। इसके लिए इनके ऊपर जो है केस भी हुआ, प्लस उसके अलावा हंड्रेड मिलियन का इनको पॉलिटिकल डोनेशन भी देने के लिए कहा गया है। और breaking barrier dog coin को double if key resistance crumbles analyst. देखिए एनालिस्ट का क्या कहना है कि अभी जो करेंटली जो करंट लेवल चल रहा है डॉग कॉइन का 0.17 से 16 के बीच में जो ट्रेड हो रहा है करेंटली, इस लेवल को अगर इसने ब्रेक किया तो डॉग कॉइन का प्राइस यहाँ से डबल भी हो सकता है आने वाले बुल रन के सीजन में। और ये बहुत बड़ी न्यूज है क्योंकि डॉग कॉइन में जो होल्डर्स हैं थोड़े से कम है, लेकिन as compare to other meme coin dog coin की जो क्रेडिबिलिटी है वो ज़्यादा स्ट्रांग है। और एक्सपर्ट भी इस बात को कह रहे हैं कि अगर इसने अपने 0.1617 के बैरियर को ब्रेक किया तो ये 0.32 के आसपास जा सकता है, अपने प्राइस को डबल कर सकता है यहाँ से। तो ये डॉग होल्डर्स के लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। और वीडियो के अंत में दोस्तों Mango Man intelligent token M M I T price आप लोग देख पा रहे होंगे, ऑलमोस्ट कल के प्राइस पे ही है, बहुत ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है। वॉल्यूम थोड़ा बहुत बढ़ा है, मार्केट कैप थोड़ा सा डाउन है, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, लेकिन इसकी बायबिट लिस्टिंग अभी भी अवेटिंग है, कब ऑफिशियल अनाउंसमेंट होती है उसके बाद हम लोग देख पाएंगे, इसमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने के लिए मिलेगी। दोस्तों आज की वीडियो में फिलहाल इतना ही, कल फिर मिलेंगे कुछ और न्यूज और इन्फॉर्मेशन के साथ में। तब तक वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद।